गुड इवनिंग एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? everexam में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. Cut off cut off बहुत खेल लिया होगा आपने और पूरा महीना इसी में जाने वाला है, तो उससे अच्छा बेहतर ये है कि आप अपने आने वाले एग्जाम पे फोकस कर सके। RRB का CBT 1 आपके दिसंबर में आ गया है। होप सो आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैंने जो गाइड कर सकता मैंने आपको गाइड किया। यूट्यूब पे आपकी क्लासेस मैथ की और साइंस की चल रही है, उसको भी आप रेगुलरली कर सकते हैं। अब बात आती है कि बहुत से बच्चों का डिमांड था कि RAJASTHAN JE के लिए आप हमें गाइड कर दीजिए, फरवरी में उसका एग्जाम है, और UPSSSC के लिए भी गाइड कर दीजिए, उसका एग्जाम भी जल्दी होने वाला है। Because जो पुरानी वैकेंसीज थी बची हुई उन सब का पेपर अब करा रहा है आपका यूपी वाला। RAJASTHAN JE में भी आगे पेपर लग चुके हैं, that means कि फरवरी में एग्जाम होगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं RAJASTHAN JE के लिए आपको बताऊंगा कि आप कैसे प्रिपरेशंस कर सकते हैं, और लास्ट में UPSSSC वाले बच्चों के लिए भी कुछ ना कुछ लेके आया हूं, आपको वीडियो लास्ट तक देखनी है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सबसे बेहतर चीज ये है राजस्थान में कि डिग्री एंड डिप्लोमा की वैकेंसीज अलग अलग निकलती है, पेपर अलग अलग होता है। तो यदि आप स्पेसिफिकली डिप्लोमा से है तो प्रिपरेशन कर सकते हैं, डिग्री से है तो उसके लिए अलग से कर सकते हैं। दोनों कर है आपके पास तब भी आप दोनों की प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि पेपर एक ही दिन में दो पाली में होना है। सुबह में आपके पास डिग्री का होगा और दोपहर में आपका डिप्लोमा में हो जाएगा। तो इसलिए आप इसकी प्रिपरेशन को कम टाइम में कर सकते हैं, because अभी आपके पास दो महीने हैं और दो महीने मुझे लगता है कि कोई ऐसे आ, कोई बड़ा कोर्स पढ़ेगा या कोई थ्योरी पढ़ेगा, that means कि आपको अपने बचे हुए दो महीनों में क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस करना है। यदि आपने अपनी क्वेश्चन प्रैक्टिस अच्छे से करी होगी तो आप इस एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर जाएंगे। सबसे पहले पढ़ लेते हैं कि ये एग्जाम होता है, क्या होता है, कैसे वैकेंसीज होती हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट होते हैं, इन सब हम डिस्कस कर लेते हैं। पेपर की बात करूं तो पेपर का पैटर्न अभी डिस्कस नहीं हुआ है, लेकिन 99.9 चांसेस के परसेंटेज हैं इसके कि भाई यहाँ पे जो पेपर होगा वो वही होगा जो पिछली बार से होता आ रहा है। इसमें 40 नंबर का आपका नॉन टेक आता है और आपके पास 80 मार्क्स का टेक्निकल पार्ट आता है और 120 में से आपको नंबर मिलते हैं। पिछली बार की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे तो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर यहाँ तो सब धांधलेबाजी होती है, लेकिन पिछली बार जो एग्जाम हुआ था उसमें जो कट ऑफ गई थी, जनरल की बात करूंगा तो मैं तो मैं आपको 85 के करीब गई थी, ठीक है, दोनों में ही 84 85 के करीब गई थी, आपके डिप्लोमा में और डिग्री में भी। That means कि इस पेपर को आप अच्छे से क्रैक कर सकते हैं कम टाइम में। देखो सिंपल से बता रहा हूं मैं आपको, यदि आप इस 40 नंबर पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं तो इसमें से आपको पूरा आउटपुट तो कभी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इसका सिलेबस बड़ा होता है और राजस्थान तो वैसे इतना बड़ा है, इतने सारे उसके सिटीज हैं, उन सबके बारे में आप पढ़ोगे, उसके ज्योग्राफी क्या है, उसके बहुत सारी कंडीशंस हैं, मैंने देखा है बुक के अंदर, तो वो आपको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, लेकिन कुछ चीजों को आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं मान के चल रहा हूं कि इस 40 मार्क्स में से आप 20 मार्क्स आराम से ला सकते हैं, 20 मार्क्स आप आराम से ला सकते हैं यदि आपने एक डेडिकेट तरीके से नॉन टेक को 3 घंटे 2 घंटे देके काम किया है तो। बहुत सारे चैनल हैं, वहां से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। दूसरा जो आपका ये वाला पार्ट है ना, डिप्लो, डिप, डिप्लोमा एंड डिग्री वाला पार्ट है, दोनों के लिए सिलेबस सेम ही है।
उसकी प्रिपरेशन आप हमारे साथ कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो मैंने इसका पेपर पूरा देखा है, मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, चाहे वो डीडीए में आए हैं, चाहे वो डी ट्रिपल एस बी में आए हुए हैं, चाहे वो स्टेट के एग्जाम में आए हुए हैं, बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, चाहे वो ईएससी में आए हुए हैं। तो मुझे लगता है कि सिर्फ मुश्किल से मात्र पांच से छह क्वेश्चन मुझे लगे जो नए थे, ठीक है, पुराने क्वेश्चंस ज्यादा आए हैं इसमें। तो that means कि आपको उन क्वेश्चंस को छांटना पड़ेगा और उनकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो ये प्रिपरेशंस आप हमारे साथ में कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो इस वाले पेपर में यदि आप इस 80 मार्क्स की बात करेंगे तो इसमें आप यदि हमारे साथ प्रिपरेशन करते हैं तो मैं आपको 65 से 70 मार्क्स आराम से इस वाले पेपर में आ जाएंगे, यदि आपने जो कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उसको आपने पूरे से पढ़ लिया। ठीक है, देखो क्या है कि भाई मैं तो मानता हूं कि मास्टर का सिर्फ 10% हाथ होता है, लेकिन वो 10% हाथ बहुत बड़ा होता है, क्योंकि वो कंटेंट बनाएगा, वो उसको क्वेश्चंस को छाटेगा, वो आपको डिलीवर करेगा, उसके नोट्स बना के आपको प्रिपेयर करेगा और आपको पढ़ना पड़ेगा, मल्टीपल रिवीजन करने पड़ेंगे दो तीन टाइम्स, लेकिन क्वेश्चंस आपको ज़्यादा से ज़्यादा लग जाएंगे। तो यदि आपके 65 टू 70 मार्क्स यहाँ पे आ जाते हैं और 20 मार्क्स आपके यहाँ पे आ जाते हैं, तो that means कि आप अपनी कट ऑफ को आराम से पास कर लेंगे। ठीक है, तो that means कि आप अपने, अब क्या है कि ये तो वो मार्क्स हैं जिसको आप आराम से कर सकते हैं। तो यदि आप ऐसा करेंगे 70 मार्क्स तक ले आएंगे तो आप 90 मार्क्स तक आराम से ले जाएंगे, और 90 मार्क्स में लगता है कि आपका पेपर जैसे भी पिछले साल ऐसा आता है तो आराम से एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। ठीक है, अब बात करेंगे कि करना कैसे है इस वाले पार्ट में। देखो यदि मैं बात करूं तो आपको थोड़ा स्पेसिफिकली पढ़ना है, क्योंकि देखो क्या है कि बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि पढ़े जा रहे हैं, उनको लगता है civil engineering कंप्लीट करना है हमें, लेकिन ऐसा नहीं है। एग्जाम निकालने के लिए आपको स्पेसिफिकली पढ़ना पड़ता है। जैसे मैं टीचर हूं, यदि मैं पेपर देने जाऊंगा और यदि मैं स्पेसिफिकली उस एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहा हूं तो मैं बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि मैंने उसको डेडिकेटेड टाइम नहीं दिया है। मुझे पता नहीं है कि कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं, मुझे नहीं पता कि मैंने टेस्ट कैसे दिए हैं, उन सब चीज़ों का इंपैक्ट पड़ता है। अब जैसे क्या है कि इसमें डिग्री और डिप्लोमा का सिलेबस अलग अलग है, तो आपके पास होना चाहिए यदि आप डिप्लोमा से हैं तो आप उन सब्जेक्ट को पढ़ें। मान लो कि आप स्टील पढ़ रहे हैं, आप स्टील स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, आप यहाँ पे स्ट्रक्चर एनालिसिस पढ़ रहे हैं, वो डिप्लोमा का पार्ट ही नहीं है। तो आपको अपने इन सब्जेक्ट पे काम करना है। ये सब्जेक्ट वो है जो आपके सिर्फ डिप्लोमा में आ रहे हैं, जैसे building material construction, surveying, estimate costing, SOM, reinforcement, concrete, water resource आ रहा है, सॉइल मैकेनिक्स आ रहा है, फाउंडेशन आ रहा है, ऑटोकैड आ रहा है। इसमें ना आपका एनवायरनमेंट आ रहा है, ना आपके पास यहाँ पे स्टील आ रहा है, और ना आपके पास यहाँ पे स्ट्रक्चरल एनालिसिस वाला पार्ट आ रहा है। ठीक है, हाईवे भी नहीं आ रहा है इसके अंदर। तो लेकिन एक पार्ट है जो ऑटोकैड है वो आ रहा है। तो ये जो ऑटोकैड वाला पार्ट है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, because यदि मैं प्रीवियस ईयर पेपर देख रहा था तो तीन चार क्वेश्चन आपके ऑटोकैड से आए हैं। ये वाला पार्ट हम भी कंप्लीट कराएंगे आपको। ठीक है, तो यदि आपको इसको फोकस करके चलना है तो अपने सिलेबस के हिसाब से पढ़िए।
आपके पास जो नोटिस में सिलेबस लिखा हुआ है वो आपकी वॉल पे चिपका होना चाहिए कि मैंने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं, उसके बाद ही आप अपने टेस्ट पे जा सकते हैं। पता चला कि आप हाईवे पढ़ रहे हैं, आपको हाईवे मजा आ रहा है, आपको स्टील मजा आ रहा है, वो आपके सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, तो आप क्यों उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं? तो इसलिए आपको उस हिसाब से पढ़ाई करनी चाहिए। दूसरा बात करते हैं डिग्री का, तो डिग्री की जो वैकेंसीज हैं वो काफी ज्यादा होती हैं, पिछली बार भी ज्यादा ज्यादा थी क्योंकि उसका सिलेबस भी काफी बड़ा है। तो जो आपके डिप्लोमा में आ रहा है वो सब तो आ ही रहा है डिग्री में, उसके अलावा fluid mechanics, structure analysis, machinery design, construction technology, environmental engineering और हाईवे एंड ब्रिज, ये सारे पार्ट आपके डिग्री में भी आ रहे हैं। तो that means कि डिग्री के लिए आपको ज्यादा प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी, इन सारे टॉपिक्स पे फोकस करना पड़ेगा। अब आपके पास दो महीने बचे हुए हैं, इन टू मंथ्स में आप कैसे कर सकते हैं? यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो that means कि आपको ना जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो अभी नए नए आए हुए हैं उन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए घर बैठ के प्रॉपर वे में, और जो आपसे नहीं हो रहे हैं उनके शॉर्ट नोट्स बनाएं, उनको आप हाईलाइट करें, बार बार फॉर्मूला रिवीजन करें। इस तरह से आप घर बैठ के इसकी स्टडी कर सकते हैं विदाउट एनी कोर्स। लेकिन यदि आपको लगता है कि आपको बंद जाना है या फिर एक ऐसा कोर्स आपके लिए मिल जाए जो क्वेश्चन प्रैक्टिस हो, because theory आप पढ़ चुके हैं, लेकिन एक ऐसी क्वेश्चन प्रैक्टिस कि यदि मेरे पास एक क्वेश्चन आया उस क्वेश्चन से रिलेटेड सारी थ्योरी मेरे पास कंप्लीट हो जाए, और इसमें हम माहिर हैं, हमने पहले भी सारथी बैच निकाला है, उसमें बच्चे, उसमें बहुत से बच्चे रहे हैं, उनसे पूछ लेना, एक दो क्लास की डेमो यूट्यूब पे पड़ी हुई है। तो हम सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कराते हैं, इसमें हम हर एक क्वेश्चन की पूरी की पूरी पीएचडी कर देते हैं कि भाई इस क्वेश्चन के रिलेटेड जो भी टॉपिक है वो सब कंप्लीट आपका हो जाए। तो इसलिए हम इसकी प्रिपरेशन आपके अच्छे से कराते हैं। तो मैं आपके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए RAJASTHAN JE के लिए हमने एक CTQ BATCH निकाला है, इसको हम बोलते हैं कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन। इनको हम कंप्लीट करेंगे। इस बैच की कुछ कुछ चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि डिग्री डिप्लोमा दोनों के लिए बनाया गया है। सबसे पहले हम आपके डिप्लोमा का सिलेबस कंप्लीट करेंगे, उसके बाद जो बचे टॉपिक है वो डिग्री वाले पार्ट में कंप्लीट किए जाएंगे। तो क्लासेस साथ में चलेंगी। बात इसके जो मेन फीचर्स हैं वो ये है कि इसमें आपको स्पेसिफिक कंटेंट मिलेगा, जो आपके सिलेबस में लिखा हुआ है हर एक टॉपिक को यहाँ पे कवर किया जाएगा। साथ में इसमें मैंने देखा कि पेपर का जो पैटर्न है वो ये है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ले रहा है जो आपके 22 में, 23 में, 24 में आए हुए हैं एग्जाम में, चाहे वो स्टेट के ए में आए हो चाहे वो स्टेट के जेई में आए, तो उनको हमने अलग से सेग्रीगेट करके इसके अंदर ऐड किया है। वो सारे क्वेश्चंस आप करके जाएं एग्जाम में, और वो भी टॉपिक वाइज। ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ बीएम से स्टार्ट कर दिया तो पहले पेंट स्टार्ट कर दिया फिर टिम्बर स्टार्ट कर, नहीं, आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे हर एक सब्जेक्ट के जिस जो आपके सिलेबस में लिखा हुआ है। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस हमने आपके स्टैंडर्ड बुक से भी निकाले हैं, because वैसे तो उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट सीखने के लिए मान लो एक दो क्वेश्चन आ गया, क्योंकि एसएससी में आजकल जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो आपके स्टैंडर्ड बुक से ही आ रहे हैं सारे सारे क्वेश्चंस, तो हमने कुछ क्वेश्चंस आपके बुक से भी उठाए हैं। ठीक है, साथ में आपको इसमें 10 फुल लेंथ टेस्ट भी मिलेंगे, 10 फुल लेंथ टेस्ट भी मिलेंगे।
ठीक है। और ये जो क्लासेस है वो आपके विंडो पे भी चलेगी, ऐप पे भी चलेगी, आईओएस पे चलेगी और रिकॉर्डेड आफ्टर लाइव। ये सारा का सारा बैच आपका लाइव है। लाइव एक टाइम होता है, उसके बाद ये क्लास अपने आप ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाती है। तो इसको आप एक बार देखो, हजार बार देखो, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। साथ में आपको हर एक क्वेश्चन के 360 डिग्री सॉल्यूशंस मिलते हैं। और एक सबसे बड़ी खासियत, हम एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं जिसमें हम, मैं, सुलभ सर, विवेक सर, सब आपके इंडल्ज रहते हैं। That means कि ऐसा नहीं है कि आप सर से बात नहीं कर सकते या उनसे डाउट नहीं पूछ सकते। तो व्हाट्सएप ग्रुप में टीचर अवेलेबल रहता है, आप अपने क्वेश्चन को डालिए, वहां पे आपको सॉल्यूशन मिलेगा। तो ये जो दूरी है ना, घर बैठ के जो आप ऑनलाइन में हम आपसे बात नहीं कर सकते, हम इंटरेक्शन नहीं कर सकते, आपको कहाँ दिक्कत आ रही है, वो सारी सारी बातों को हम यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। तो जो बच्चे हमसे जुड़े हुए उनको पता है पहले से कि ऐसे किया जाता है। 4 से 5 घंटे डेली क्लास चलेगी, एमसीक्यू और एमएसक्यू दोनों कराए जाएंगे। जो आपके स्टेटमेंट वाले, वाले क्वेश्चंस हैं वो भी यहाँ पे इंक्लूड किए जाएंगे, because paper 2 साल पहले हुआ था तो लगता है कि थोड़ा बहुत चेंजेस वो करेंगे, तो उन सब चेंजेस को देखते हुए हम यहाँ पे क्वेश्चंस को कराएंगे। बहुत हाई फाई क्वेश्चंस नहीं कराए जाएंगे, बहुत इजी क्वेश्चन नहीं कराए जाएंगे, आपके एग्जाम को देखते हुए जैसा प्रीवियस ईयर में आया है और जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं, not only for Rajasthan, जो आपके अदर स्टेट में भी आए हुए हैं उन सबको इंक्लूड किया जाएगा। इसके जो प्राइस है वो 1499 है, इसकी वैलिडिटी 1 ईयर की रहेगी और बहुत से बच्चों को हम इसमें ऑफर दे रहे हैं because ये आपका स्पेसिफिक बैच है, तो उन बच्चों के लिए जो हमसे जुड़े हुए हैं पहले, उन सब के लिए, चाहे वो पुराने हो चाहे नए हो, ये इस वाले प्राइस पे 1499 पे आपको 25% और ऑफ मिल जाएगा। तो ये जो आपका कोर्स है ये आपको 1100 प्लस का कुछ पड़ जाएगा, ठीक है। तो बस आपको कुछ नहीं करना, आप जैसे इस पे टैप करेंगे तो वहां पे एक ऑप्शन आएगा प्रोमो कोड वाला, 25% ऑफ उसमें ऑटोमेटिकली पहले से लगा होगा, क्लिक करेंगे अपने आप कम हो जाएंगे, आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। तो या तो ये कूपन कोड पहले से लगा हुआ मिलेगा आपको, इसके प्राइस आपके 1100 हो जाएंगे। ये सिर्फ आपके वन डे के लिए है, एक दिन के लिए है। और भाई हम प्राइस कम नहीं करेंगे अब, because हमारी मेहनत होती है, हम आपके 250-300 घंटे आपको पढ़ा रहे हैं अच्छे से और अच्छा ही कंटेंट दे रहे हैं जो आपके एग्जाम में फंस सकता है, तो इसलिए हम इसके प्राइस और कम नहीं कर सकते। तो एक दिन के बाद इसके प्राइस 1499 ही हो जाएंगे, उस पर कोई कम नहीं हो सकते, चाहे आप पहले पढ़े हो चाहे आप नए बच्चे क्यों ना हो, ठीक है। तो ये बैच हमने आपके लिए बनाया है। क्लासेस बताता हूँ कैसे कैसे होगी, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये आपका जो ऑफर है ये ओनली वन डे के लिए वैलिड है। जब मैं आपकी क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं उसके बाद आपको मिलेगी ये, उससे एक दिन तक ये वैलिड रहेगा, because 20 से इसकी जो क्लास है वो स्टार्ट हो रही है, ठीक है। चलो बात करते हैं कि इसमें क्या क्या चीजें हो। ये आपके पास ऐसा कंटेंट है, ये बीसी पूनमिया का पेज है, तो हमने कुछ क्वेश्चन यहां से बनाए हैं because BC Punmiya की जो बुक है, जो स्टैंडर्ड बुक है, मैं आपको सिर्फ एक डेमो दे रहा हूं, उनसे हमने बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए हैं। जैसे ही आपके डिफरेंट टाइप के आप एंगुलर मेजरमेंट के सिस्टम को यूज करते हैं, सेक्साजेसिमल सिस्टम होता है, सेंट्रासेसिमल होता है, आर सिस्टम होता है। तो जैसे मैं एक क्वेश्चन लिखा हुआ है कि इंडिया के अंदर कौन सिस्टम यूज किया जाता है, तो ये लाइन साफ साफ लिखी हुई है और ये आपके एग्जाम में आ सकती है। तो इन सब चीजों को भी इंक्लूड किया गया है आपके सिलेबस के अंदर, जो आपकी स्टैंडर्ड बुक से उठाया गया है। तो जो आपके सेक्साजेसिमल सिस्टम होता है वो आपके इंडिया के अंदर, यूनाइटेड स्टेट के अंदर यूज किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और जो आर सिस्टम होता है वो आपके एस्ट्रोनॉमर और नेविगेशन के लिए यूज किया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपको किसी बुक में नहीं मिलेंगे, लेकिन स्टैंडर्ड बुक में थर्ड फोर्थ पेज में ही लिखा हुआ है, तो उन सबको भी साथ में यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। क्लियर सभी को? बात करते हैं क्लास स्केड्यूल का कि कौन सर क्या पढ़ाएंगे। तो मैं Avnish Sir, ठीक है, तो मैं आपको ये सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, surveying, soil mechanics, environmental engineering, highway and the irrigation hydrology वाला पार्ट मैं कंप्लीट करूंगा। उसके बाद सौरभ सर आपको पढ़ाएंगे आरसीसी, सॉम और आपके एफएम और ओसीएफ और हाइड्रो मशीन वाला पार्ट कंप्लीट करेंगे। बात करते हैं विवेक सर। विवेक सर को काफी अच्छा नॉलेज है, आप बहुत से बच्चों को पहले पढ़ा चुके हैं डिप्लोमा डिग्री के। आ, वो आपको पढ़ाएंगे estimation costing, building material and the concrete technology. तो इन तीन टॉपिक्स को वो कवर करेंगे, ठीक है। कहने को तो मैं भी आपको बहुत से सब्जेक्ट पढ़ा सकता था, लेकिन हम आपके पास एक स्पेसिफिक टीम रखना चाहते हैं जो आपके इन सब सब्जेक्ट को कंप्लीट करें। तो तीन टीचर मिलके इस वाले बैच को कंप्लीट करेंगे। बात करते हैं कि क्लासेस कब से स्टार्ट होगी। क्लासेस आपकी 20 नवंबर से स्टार्ट हो रही है, आज 18 नवंबर है, एक दिन का आपको ऑफर दे रहे हैं हम, और 20 नवंबर से हम इस क्लासेस को स्टार्ट कर देंगे। क्लास स्टार्ट का जो टाइमिंग है वो सुबह से ही है, जिससे कि आपका पूरा टाइम, पूरा दिन खराब ना हो। सुबह 9 से 11 एक क्लास हुआ करेगी जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा। फिर आपकी 11:45 से लेके 1:45 की क्लास रहेगी जिसमें आपको सौरभ सर पढ़ाएंगे। कुल मिला के आपको 4 घंटे की क्लास डेली मिलेगी, 4 आवर्स की जो क्लास है वो डेली मिलेगी। और हम मैक्सिमम मैक्सिमम ये जो बैच जाएगा वो 15 जनवरी तक जाएगा, 15 जैन तक ये पूरा बैच कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपका टेक्निकल पार्ट हम अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। तो ये बैच उन बच्चों के लिए जो अभी डिमोटिवेट है या जो घर पे बैठ के आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, तो हमारे साथ आप बन सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। क्योंकि यदि मैं क्लास में आऊंगा, मैं आपको पढ़ाऊंगा, तो आप भी बंदे रहेंगे, आप भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप उसमें बार बार इंक्लूड रहेंगे। वरना क्या होता है, जैसे आपका खत्म हुआ बैच, आप पढ़ना छोड़ देते हैं, फिर एग्जाम से एक महीने पहले पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, तो आपकी जो क्वांटिटी है वो मेंटेन नहीं हो पाती है, फिर आपको फील नहीं आती है, फिर नंबर कम आते हैं। तो उसके लिए आप इस वाले बैच को ले सकते हैं। क्लियर है? तो ये RAJASTHAN JE के लिए आप अपने आप भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, हमारे साथ भी कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी वाले बच्चों के लिए। देखो यूपी ट्रिपल एस सी वाले बच्चों के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपके पेपर बहुत जल्दी आने वाला है, इसकी भी मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा अलग से। लेकिन ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि जिससे जल्दी से जल्दी आपको पता चल जाए और आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सके। उधर आपका RRB je आएगा, उधर आपका यूपी ट्रिपल एस सी आएगा। यदि आप राजस्थान करें तो राजस्थान भी आ सकता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि यूपी ट्रिपल एस सी के लिए बहुत जल्दी पेपर होने वाला है। उसका मेन कारण क्या है कि आपका जो एग्जाम है उसके आसपास जो एग्जाम थे वो सारे करा रहा है, तो आपका एग्जाम भी जल्दी होने हो जाएगा। इसका फॉर्म उन्होंने भरवा लिए, जल्दी वो एग्जाम कराएगा। अब वो रिजल्ट कब देगा वो उसकी मर्जी है, लेकिन एग्जाम वो टाइम से कराएगा आपका। तो यदि टाइम से कराएगा तो भाई उसके लिए आपको प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी। तो जो बच्चे हमसे पहले पढ़ते हैं यूपी ट्रिपल एस सी जे का जो पढ़ रहे हैं पहले से, उनके लिए बैच फ्री है। लेकिन जो बच्चे बिल्कुल फ्रेश है उनको ये बैच आपका पड़ेगा 1499 में।
इस बैच का मेन स्पेसिफिक देखो क्या है कि आप यदि प्रीवियस का पेपर उठा के देखेंगे तो उसमें आपके स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसमें आपके बहुत अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो आपके स्टेटमेंट वाइज थे या फिर कुछ ऐसे थे जो इमेज बेस्ड क्वेश्चन थे, उन सबको इस बैच के अंदर इंक्लूड किया गया है और ये आपका एक क्वेश्चन Practice Batch है। मेन फीचर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप उसको पढ़ लेना, बट मेन जो स्पेसिफिक कंटेंट आपको ये लेना चाहिए, ये बैच लेना क्यों है आपको, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसका मेन कारण ये है कि जब आप अपने सिलेबस को देखते हैं तो सिलेबस में आपको स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि भाई बीएमसी से आपके 10 क्वेश्चन उठेंगे, आरसी से 10 क्वेश्चन उठेंगे, सोम से 5 और सबसे 5 पाँच क्वेश्चन उठेंगे। तो जब आप अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे तो हमें उन सब्जेक्ट पे ज्यादा फोकस करना है जो ज्यादा नंबर के हैं, because इसमें आपका 65 और 35 का वेटेज रहेगा। 35 का आपका नॉन टेक भी आएगा और इसमें इस बैच में आपका नॉन टेक भी इंक्लूड किया जाएगा, जिसमें आपका कंप्यूटर वाला पार्ट भी हम कंप्लीट करेंगे, जीके जीएस वाला पार्ट भी कंप्लीट करेंगे और साथ में जो आपकी हिंदी वाला पार्ट है वो भी कंप्लीट किया जाएगा। तो टेक्निकल वाला जो पार्ट है उसको इस तरह से आप पढ़ाई करिए, because आप देख रहे होंगे कि 10-10 नंबर बीएमसी और आरसीसी मिला के आपका 20 नंबर का हो रहा है, पैंसठ में से 20 नंबर का तो आपका ये दोनों पार्ट ही आ जाएगा। तो इसकी पढ़ाई को इस तरह से किया जाएगा, जितने नंबर के क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं उसको ज्यादा पढ़ाया जाएगा, जो कम का आ रहा है उसको कम पढ़ाया जाएगा। कम का मतलब ये नहीं कि कम पढ़ा दिया, नहीं, जितना आपके लिए जरूरत होगी उतना इसको कंप्लीट किया जाएगा। यूपीएससी का आप प्रीवियस पेपर उठा के देखना, पेपर का लेवल ठीक आता है, तो उस तरह इसको डिजाइन किया गया है कि आपको बहुत सारे क्वेश्चंस में नए देखने को मिलेंगे। ये बैच भी हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो आपका 20 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, 20 नवंबर से, because आपका एग्जाम मुझे लगता है कि मार्च में ये होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो अभी से आप इसकी प्रिपरेशन करेंगे तो तब तक ये बैच आपका बहुत सारा कंप्लीट हो जाएगा, because इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो हमें अलग से कंप्लीट करनी पड़ेगी, जैसे इमेज बेस्ड क्वेश्चंस, जैसे आपके स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन, उनको हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो इस बैच को हमने अच्छे से कंप्लीट करना है और टेस्ट सीरीज भी आपको इसमें साथ में दी जाएगी, because हमने UPSSSC के लिए कोई लाइव बैच नहीं बनाया था, हमने RECORDED बैच बनाया था। बच्चों की डिमांड थी कि सर एक क्वेश्चन Practice Batch होना चाहिए, क्योंकि आप बहुत अच्छी क्वेश्चन प्रैक्टिस कराते हैं इंडिया के अंदर, अपनी पढ़ाई में खुद कर रहा हूँ, that means कि है भाई, करते हैं हम, करवाते हैं, लोगों को पता है इसका फायदा होता है उनको। तो हम ये बैच को अच्छे से कंप्लीट करेंगे। इसमें भी आपको 25% ऑफ मिल रहा है, आपको कुछ नहीं करना, कोई प्रोमो कोड यूज नहीं करना। जैसे आप परचेज पे जाएंगे, नीचे एक ऐसा कूपन कोड बना होगा, उस पर बस आपको क्लिक करना है और प्राइस अपने आप कम हो जाएंगे 25%। तो इसको आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, साथ में RRB je की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चे, उनके लिए अभी हमने सिर्फ टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, वो भी नॉन टेक की, क्योंकि हम मैंने इस एग्जाम में 71 मार्क्स गेन किए थे उस टाइम पे, तो मैंने इस वाली जो टेस्ट सीरीज को डिजाइन किया है, तो उसमें आपको 99 रुपीज में 10 टेस्ट दिए जा रहे हैं, फुल लेंथ टेस्ट, जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड रहेंगे। उसके बाद हम आपको 5 फ्री लाइव टेस्ट भी देंगे, जैसे हमने आपको मेंस में दिए थे। तो इसको आप जाके देख सकते हैं वेबसाइट पे भी और अपने ऐप पर भी। क्लियर है? तो बस मेन चीज यही है, देखो सिंपल सी बात यह है कि अभी इस वाले टाइम पे हम आपको कोई ऐसा बैच कंप्लीट नहीं करवा सकते।
जिसमें आपको स्पेसिफिकली ये पढ़ना पड़े कि बहुत कम पढ़ना पड़े, या ऐसा हो जाए कि भाई सिलेबस जाएगा दो तीन साल बाद, ऐसा नहीं। Because अभी राइट टाइम है, हम प्री टू मेंस पढ़ा ही रहे हैं, इसमें हम आपकी थ्योरी को कंप्लीट कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ में आपकी जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो भी होती रहेगी, क्योंकि बिना क्वेश्चंस के आपकी जो थ्योरी है वो बहुत अच्छे से कंप्लीट नहीं हो पाती, ये आपको पता है। तो यदि आप थ्योरी वहां कंप्लीट कर लेंगे और क्वेश्चन प्रैक्टिस यहाँ से कर लेंगे तो आपको ये चीजें बेहतर तरीके से हो सकती है। और दूसरा तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि मुझे लगता है कि इसे इस टाइम पे मैक्सिमम बच्चे अपनी पढ़ाई को ब्रेक दे चुके हैं, उनको लगता है कि अभी पढ़ लेंगे, कर लेंगे, नहीं कर लेंगे। तो यदि आपको चार घंटे हमारे साथ आप पढ़ाई कर लेंगे तो आप अपनी पढ़ाई के साथ कॉन्टिन्यूटी मेंटेन कर पाएंगे। और ऐसा नहीं है कि हम आपको पढ़ा के चले जाएंगे, हम जुड़े हुए रहते हैं आपसे, क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, आप डाउट लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं, तो उस तरह से आप हमारे साथ इस पल्ली पढ़ाई को कर सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं। बस मेन चीज़ वही है कि बस अपने आप को एक बांध के रखना है, डेली प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस की और नोट्स बनाना है। यही आपकी सबसे अच्छी चीज़ें रहेंगी जो आपको अपने एग्जाम को क्रैक करने में आसानी करेगी। क्लियर है? तो ये मैंने आपको बता दिया है पूरा प्रॉपर वे में, इस तरह से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। कोई आपके डाउट रह गए तो आप इस कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं इस वीडियो के नीचे। दूसरा, आप मुझसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, अवनीश शर्मा के नाम से है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके कर सकते हैं। तो ये बैच आपका 20 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा सुबह 9 बजे। मिलते हैं फिर आपको 9 बजे क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।